बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज वो दाल मैं बनाने जा रहा हूँ जिसको खाने के बाद सच में सबने प्लेटें चाट जानी है और सब पूछने पे मजबूर हो जाएंगे कि आज आपने दाल में ऐसा क्या किया है। इतना क्रीमी टेक्सचर होगा और खुशबू इतनी डिफरेंट टाइप की होगी। कुछ भी इसमें हम बाहर के ऐड नहीं करेंगे, घर के मसाले सब होंगे, लेकिन तरीका ऐसा बताऊंगा आपको कि आप खुद मान जाएंगे। Recipe देखते ही आपको समझ आ जाएगी कि हाँ आज आपको कुछ नया, कुछ मज़ेदार और कुछ बहुत ही स्पेशल जानने को मिलेगा। तो यहाँ पे टेक्सचर, खुशबू, हर चीज़ लाजवाब होने वाली है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे स्टार्ट में ही हमने लेना है थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, कोई पाँच से छः चम्मच, और लो से फ्लेम के ऊपर ही आपने इसमें ढेर सारे लहसुन के जवे डाल देने हैं, ठीक है, बारह से पंद्रह मोटे मोटे। और फ्लेम आपने यहाँ पे लो सा रखना है और इसको आपने साइड पे दूसरे चूल्हे पे रख देना है हल्की सी आंच पे गर्म होने के लिए। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे हमारे पास दालें हैं और मसूर की दाल है, तकरीबन ये दो से तीन टेबल स्पून है। तीन से चार टेबल स्पून इसमें हम मूंग की दाल ऐड कर देंगे धुली हुई, और ये है चने की दाल। दालों की आप हेर फेर कर सकते हैं, कोई भी कम या ज़्यादा। इसको आपने सबसे पहले क्या करना है, अच्छे से खुला पानी डाल के धो लेना। अब यहाँ पे क्या अहम बात है, ये जो दालें होती हैं ये बहुत पुरानी पड़ी होती हैं, छः माह साल पुरानी, ठीक है, और इनमें एक स्मेल आ जाती है पड़ी पड़ी में। अगर आप इनको अच्छे से नहीं धोएंगे तो ये स्मेल आपकी दाल पकी हुई में से भी आती है, जो लोगों को समझ नहीं आती कहाँ से आ रही है, ठीक है। तो दो से तीन पानी आपने इसको अच्छे से धो लेना है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पे चाहिए हमें एक खूबसूरत सा चमकता हुआ प्रेशर कुकर, और इसमें इन दालों को धो के हमने ऐड कर देना है, भिगो के रखने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर आप चाहें तो देगची का, कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको ये कम से कम कोई बीस से पच्चीस तीस मिनट पकानी पड़ेगी गलाने के लिए। लेकिन कुकर के अंदर हम इसको सिर्फ तीन से चार मिनट की या पाँच मिनट की सीटी पे रखेंगे, ठीक है, पाँच मिनट काफ़ी है। एक बड़ी इलायची ऐड करेंगे और इसमें पानी ज़्यादा ऐड करेंगे क्योंकि हमने दाल को भिगो के नहीं रखा हुआ था, ठीक है। तो ढेर सारा पानी ऐड कर देंगे क्योंकि हमने दाल को पतला ही रखना है। और उसके बाद आपने इसको चार से पाँच मिनट की सीटी पे लगाना है। सीटी का टाइम तब शुरू होता है जब सीटी की आवाज़ आना शुरू होती है, ठीक है। अब एक प्यारी सी लेंगे कढ़ाई और इसमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल, तकरीबन एक चौथाई कप, क्योंकि हमने ऑयल लहसुन के अंदर भी यूज़ किया हुआ है जो हमने यूज़ करना आगे जाके, ठीक है। हाफ टी स्पून इसमें साबुत ज़ीरा ऐड कर देंगे और इसको हम थोड़ा सा कड़कड़ाएंगे। साथ ही दो इलायची और छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे इसमें जस्ट, ठीक है। और इसको हम थोड़ा सा कड़कड़ाना है, ज़्यादा नहीं कि ये जल जाए। और इसी दौरान इसमें मैं ऐड कर दूँगा एक से डेढ़ बड़े साइज़ का प्याज, ठीक है, बड़ी चॉप किया हुआ। यहाँ पे हमने प्याज को बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं, जस्ट हल्का सा जब कलर आना शुरू हो जाएगा तब आपने इसके अंदर ऐड कर देना है टमाटर, ठीक है। अदरक लहसुन का पेस्ट हम इसमें ऐड नहीं करेंगे, ठीक है, वो आगे जाके ऐड होगा।
ताकि उसकी कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट हो, स्पेशल उसकी खुशबू आए। हरी मिर्चें दो मैं ऐड कर रहा हूँ मोटे वाली, ठीक है। ये मसाले को बहुत शानदार एक स्पाइस देती हैं। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, यहाँ पे इसमें हमने कुछ मसाले ऐड करने हैं। तो सबसे पहले इसमें हम जो ऐड करेंगे वो है नमक, क्योंकि दाल थोड़ी सी पतली करनी है इसलिए डेढ़ टीस्पून हम इसमें नमक ऐड करेंगे। लेकिन जो लाल मिर्च है वो हमने कम ऐड करनी है, क्यों ये मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। सिर्फ हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर इसमें हम ऐड करेंगे। हल्दी इसमें ऐड करेंगे, ठीक है, हाफ टी स्पून। और बाकी भी जो सभी मसाले वो यहीं पे हमने ऐड कर देने हैं, ठीक है। तो अगली चीज़ हमारे पास है यहाँ पे, ये देखें जी, ज़ीरा हाफ टी स्पून जाएगा, हाफ टी या वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च ऐड कर देंगे और जो खुश धनिया पाउडर है वो वन टेबल स्पून जाएगा, ठीक है। मिक्स गरम मसाले की ज़रूरत नहीं है, ये सभी मसाले जो हैं वो इनफ होते हैं। और किसी एक्स्ट्रा मसाले की आ, किसी भी क्यूब्स की जो चिकन के फ्लेवर वाले होते हैं, कुछ भी आपने ऐड नहीं करना है इसके अंदर, ठीक है। थोड़ी सी मसाले की करेंगे पकाई, ये मसाले जल ना जाएं इसके लिए आपने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देना है। इससे क्या होगा, टमाटर अच्छे से पक जाएंगे और जो खुश्क मसाले ऐड किए वो भी नहीं जलेंगे, ठीक है। तो इसकी हम पकाई करेंगे। और साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, जो लो से फ्लेम के ऊपर मैंने रखे हुए हैं ना लहसुन के जवे, ये देखिए आप, बिल्कुल लो से फ्लेम पे, ये देखिए कितने शानदार गोल्डन हो रहे हैं। अब इसके अंदर एक बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर पैदा हो रहा है, ठीक है, जो बहुत ही फ्लेवरफुल होने वाला है। तो यहाँ पे इसमें अब सात से आठ खुश्क लाल मिर्चें ऐड कर देंगे, जिसके हेड रिमूव करना मैं भूल गया हूँ जल्दी में। और फ्लेम ऑफ है, अब फिर आपने लाल मिर्चों को ऐड करना, वरना ये जल जाती होती हैं और टेम्परेचर काफ़ी कम है इसका। अब आपने क्या करना है, इसको दोबारा आग पे नहीं रखना, इसको आपने उतार लेना है, ठीक है। उतार के हम इसको कर लेंगे ठंडा। और उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक लेंगे आ, मिक्सी का जार जिसमें हम मसाला पीसते हैं। और यहाँ पे ये लहसुन मैं आपको बता नहीं सकता कितना खुशबूदार है, इसको हमने यहाँ पे पीस लेना है, ठीक है। और ये देखें जी, मसाला हमारा माशाल्लाह से हो चुका है तैयार। और जो दालें हैं वो भी हमारी अच्छे से गल चुकी हैं, मैंने उसको ज़्यादा गला लिया, ठीक है, क्योंकि मैं क्रीमी टेक्सचर देना चाह रहा हूँ अपनी Recipe को कम्प्लीटली, ठीक है। अच्छे से बर्तनों को साफ़ किया करें, कोई भी चीज़ कोशिश किया करें एक ज़र्रा भी ज़ाया ना हो, इससे आपके रिस्क में बरकत आती है। मिक्सिंग करेंगे, बहुत ही शानदार हमारा जो मसाला है जिसमें हमने हरी मिर्च को भी ऐड किया हुआ है, इस दाल के अंदर मिक्स होगा तो यहाँ पे बहुत ही शानदार आपको कलर मिलेगा, ठीक है। और अभी ये वैसे दाल फीकी है क्योंकि इसमें लाल मिर्च कम है, क्योंकि लाल मिर्च हमने साबुत ऐड की है तड़के के अंदर, तो वो बहुत एक शानदार चीज़ बन जाएगी। चलें जी, अब यहाँ पे हम एक तड़का तैयार करेंगे जिसमें हम अदरक का इस्तेमाल करेंगे। बड़ी लंबी कुटी हुई अदरक है, ये वही ऑयल है जहाँ पे जिसमें हमने लहसुन को आ, फ्राई किया था। थोड़ा सा इसमें हम ये कसूरी मेथी ऐड करेंगे। कसूरी मेथी ऐड करते ही आपने इसको इसमें डाल देना, कहीं वो जल ना जाए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हम इसकी करेंगे अच्छे से मिक्सिंग। अब ये जो अदरक यहाँ पे तड़का लगा है ना अदरक का, और थोड़ी सी ये जो मैंने कसूरी मेथी ऐड की है तड़के के दौरान, इससे बहुत ही आला खुशबू आ रही, मतलब कि एक तगड़ा सा आपको फ्लेवर मिलेगा यहाँ पे। और अब मेन चीज़ आज की Recipe की, ये जो चीज़ मैंने बनाई है ना, यकीन करें आपने इसको वैसे ही बचा के रख लेना है कि आप इसको टेस्ट करते रहें और मज़ा लेते रहें। ऐसी ये क्रीमी और इतनी खुशबूदार किस्म की ये चटनी सी तैयार हुई है, ये तड़का सा तैयार हुआ है, मैं आपको बता नहीं सकता। मतलब कि इस Recipe के बाद आपने ये वाला जो टेक्निक है ना, ये लहसुन और लाल मिर्च वाली, आप बहुत सी रेसिपीज़ में इस्तेमाल करेंगे आगे जाके इंशाल्लाह। ये चीज़ आपको इतनी मतलब कि पसंद आने वाली है। यहाँ पे करेंगे मिक्सिंग और दाल में से अब आपको एक अजीब सी बहुत ही खूबसूरत सी खुशबू आना शुरू होगी होगी जो लाइट भी होगी और बहुत ज़्यादा आपको सूंघने में अच्छी भी लगेगी, मतलब कि ये काफ़ी डिफरेंट चीज़ होगी। तो यहाँ पे हम इसकी अच्छे से मिक्सिंग करते जाएंगे ताकि दाल के पूरी अंदर इसका आ जाए। फिर उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बढ़ते जो दूसरे बातों का तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपको बता नहीं सकता कितनी खुशबूदार, कितनी क्रीमी और कितनी मज़े की तगड़ी सी आज की हमारी जो है वो मिक्स दाल तैयार हुई है। इसी तरह दलीम की Recipe के लिए, हलीम की Recipe के लिए, चिकन हलीम की Recipe के लिए, यमी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के लिए, दाल की Recipe के लिए, मिक्स दाल की Recipe के लिए हमारे चैनल को सेक्शन जाइए। दुआ में याद रखिए। तक अल्लाह हाफिज़।